हेलो welcome you all आज है एक अगस्त और आप सभी के लिए आया हूँ फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं VODAFONE IDEA के बारे में। तो इसके क्वार्टर वन के नतीजे आने वाले हैं। टेलीकॉम का third most valuable company, first Jio, second Bharti and third Vodafone Idea. तो अब इसके रिजल्ट्स भी आने वाले हैं। तो डेट तो आपको मैं बताऊंगा ही बताऊंगा, साथ में इसकी एक्सपेक्टेशंस की भी बात कर लेते हैं, कैसे इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो VODAFONE IDEA की बात करने से पहले मैं चाहूँगा, अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि आपके हर एक लाइक से मुझे मिलता है मोटिवेशन आपके लिए रेगुलर अपडेट्स लाने के लिए। साथ ही साथ कमेंट सेक्शंस में आप अपनी क्वेरीज भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मैं रखना चाहूँगा इसकी रिगार्डिंग ए आर पी यू के बारे में। तो हमने क्वार्टर फोर में क्या देखा था, इसके इंप्रूव्ड हुए थे ए आर पी यू, और इस बार ये आप देखोगे जियो का आर पी यू रहा है 140 प्लस, भारती एयरटेल का रहा है 137, ये भी इंक्रीज हुआ है। और वहीं अभी तक जो VODAFONE IDEA के हमारे पास ए आर पी यू की डिटेल है वो है 121, क्योंकि इसकी क्वार्टर फोर में रहे थे। तो मोस्ट यहाँ पे हर जो भी टेलीकॉम सेक्टर की हमारी ये दो कंपनियां, इनके ए आर पी यू बढ़े हैं, तो मींस VODAFONE IDEA के भी A R P U definitely increase होने वाली। इंटरेस्टिंग बात ये रहेगी कि इसके ए आर पी यू कितने रहने वाले, ये हमारे को रिजल्ट में डेफिनेटली देखने वाली बात होगी। वहीं इनके जो सब्सक्राइबर थे वो अगर पिछले क्वार्टर फोर में अगर हम बात करें तो 291 मिलियंस थे, जो घट चुके थे दिसंबर क्वार्टर से 304 मिलियन से। और वहीं जियो की बात करें तो लगभग 20 मिलियंस एक्स्ट्रा ऐड किए उन्होंने अपने subscriber for the in the quarter one. और वहीं जो भारती एयरटेल की बात करें तो उन्होंने टोटल ही सब्सक्राइबर बेस अपना दिखाया विद अफ्रीका के साथ, जिसमें वो पहुंच गए 403 मिलियन। तो अमेरिका अफ्रीका में उनके अच्छे खासे सब्सक्राइबर ऐड हुए हैं, उन्होंने इंडिया का इतना ज़्यादा बताया नहीं। तो मींस कहीं ना कहीं जियो लगातार सब्सक्राइबर बेस अपनी तरफ खरीदता, मतलब कि खींचता हुआ ले जा रहा है। और वहीं अगर आप देखोगे तो वोडाफोन सब्सक्राइबर्स घटते हुए नज़र आए थे पिछले क्वार्टर में, और कहीं ना कहीं ये जो क्वार्टर वन है अगर इसमें इनके सब्सक्राइबर बेस और घटते हैं तो कहीं ना कहीं VODAFONE IDEA के लिए इश्यूज़ क्रिएट होने वाले हैं। ए आर पी यू कितने मैक्स ले जाएंगे आप, आपको पता है इनके ड्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा हैं, डेट भी है कंपनी के ऊपर, तो इनके जो ए आर पी यू है ये मच मच ज़्यादा रहने चाहिए, इंस्टेड ऑफ 135 से ऊपर ऊपर जाने चाहिए, तो ही इनके रिजल्ट्स हमारे को पॉजिटिव आते हुए देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं एक्सपेक्टेशंस की बात करूं तो फिर से इस बारी कंपनी लॉस में तो नहीं रहने वाली, पर ऑलमोस्ट फ्लैट्स कि डाटा का मतलब कि जो अवेलेबल्स है मार्केट में एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है वो ऑलमोस्ट फ्लैट होते हुए नजर आ रहे हैं, जो मच मच बेटर बोलूँगा मैं VODAFONE IDEA के लिए कि ये कम से कम लॉस मेकिंग से बाहर तो निकले। और वहीं अगर हम इसके पिछले कुछ दिन की डिलीवरीज़ की बात करें तो आपके 15 से लेकर अगर जुलाई 30 तक का आपने डाटा देखोगे तो अच्छी खासी डिलीवरीज हमारे को देखने को मिल रही है। हर दिन अबव the average most अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको 43 देखने को मिलेगी, 39 देखने को मिलेगी, 35 देखने को मिलेगी। तो लगातार इसमें अच्छी डिलीवरीज हमारे को देखने को मिली है और ये जो सिग्निफिकेंस कर रहा है कि भैया शेयर में तेज़ी आने से पहले लगातार डिलीवरीज भी उठाई जाती है। और वहीं अगर पिछले ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो शेयर 5% अपसाइड भी रहा और वहीं डिलीवरीज देखोगे फिर से 31%। भैया इसमें डिलीवरीज अच्छी उठाई जा रही है, जो इंडिकेट कर रहा है कि इस शेयर में हमारे को अपवर्ड रैली तो देखने को मिल सकती है। अब रिजल्ट्स के आते आने से पहले पहले इसमें 5% की तेज़ी भी देखने को हमारे को मिली। वहीं 31 जुलाई को VODAFONE IDEA द्वारा बोथ एनएसई एंड बीएसई को कंफर्मेशन दी गई रिगार्डिंग इनकी बोर्ड मीटिंग, जिसमें ये अपने क्वार्टर फर्स्ट क्वार्टर एंडेड जो जून थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी इसमें रिजल्ट्स आने वाले हैं, जिसमें बोथ कंसोलिडेट एंड अपने अप्रूव्ड रिजल्ट्स रखने वाले हैं। ये जो मीटिंग होगी वो होगी सिक्स अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी को, मीन्स थर्सडे का दिन है, मतलब या तो थर्सडे को इस रिजल्ट्स के इम्पैक्ट मार्केट पे देखने को मिलेगा, मीन्स फ्राइडे को, मतलब दो दिन का गैप अब नहीं रहने वाला है, तो आपको डेफिनेटली इसमें अच्छा खासा मौका मिल सकता है। तो, अ, सिक्स ऑफ अगस्त को इसके रिजल्ट्स आएंगे और डेफिनेटली आपको तैयार रहना चाहिए। बस नेक्स्ट वीक में ही हमारे को इसमें अब पोजीशन, अ, अपने, अ, स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग आप इसमें क्रिएट्स भी कर सकते हैं। और वहीं अगर पिछले शेयर होल्डिंग्स की हम बात करें तो जून 2020 तक की हमारे पास लेटेस्ट शेयर होल्डिंग है, जिसमें एफ आई पैसा बाहर निकालते नजर आए, म्यूचुअल फंड भी निकालता नजर आ रहा है, इंश्योरेंस कंपनी भी निकालते हुए नजर आ रही है, और वहीं नॉन इंस्टीट्यूशनल हमारे जैसे इन्वेस्टर लगातार इसमें होल्डिंग अपनी इंक्रीज करते हुए नजर आए, और थोड़े बहुत अदर डी आईज भी, मतलब नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और रिटेल निवेशक एक ही कैटेगरी में आते हैं तो हम ही सबसे ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड बनते हुए हाँ दिख रहे हैं। और पिछले एक महीने में बात करें जो न्यूज़ आई थी, न्यूज़ के कारण का इम्पैक्ट और उसके बाद करेक्शन, तो लगभग सेंसेक्स को देखें तो 6% अप रहा है पिछले एक महीने में, और VODAFONE IDEA में लगभग सतारह परसेंट की हमारे को करेक्शंस भी देखने को मिली है। तो अब आ जाते हैं इसके चार्ट्स में, तो स्ट्रेटेजी इसमें कैसी रखनी चाहिए अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके रिजल्ट से पहले तो आप देखोगे एक तो इसमें अच्छा खासा डाउनफॉल बना हुआ है, एक सडन रैली के बाद मीन्स ये पोल हो गया, आप देखोगे ये पोल हो गया और शेयर इसके बीच में हमारे को ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, ये क्लियरली दिख रहा है। मीन्स अगर ईएमए के हिसाब से देखें तो जो इसकी वैल्यू है सेवन रुपीज़ फोर्टी सेवन पैसे, यहाँ पे बायर्स कुछ ज़्यादा ही एक्टिवेट देखने को मिल रहे हैं, मतलब इतनी बड़ी विक्स हमारे को देखने को मिल रही है। मीन्स ये इसके एक बेटर अपॉर्चुनिटी वाला प्राइस है। अगर हम बात करें रिजल्ट से पहले पहले की सेवन रुपीज़ फोर्टी सेवन पैसे, और शेयर कहाँ ट्रेड कर रहा है, आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास, मतलब ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और कहीं ना कहीं अपनी टू हंड्रेड डेज़ के ई एम एस के आसपास जो पर्पल लाइन है अगर आप देखोगे तो इसके पास ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। ऑलमोस्ट इसके ऊपर इसने क्लोजिंग भी दी है। और वहीं ट्वेंटी डेज़ का सिंपल जो इसका शॉर्ट टर्म का ईएमए है ट्वेंटी डेज़ का, वहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है जो है आठ रुपये साठ पैसे। मतलब अगर ये आठ रुपये साठ पैसे के ऊपर क्लोज हो जाता है तो हमारे को डेफिनेटली इसमें शॉर्ट टर्म में थोड़ी बहुत रैली देखने को मिल सकती है। और वहीं अगर हम बात करें वनडे के चार्ट में इसकी वॉल्यूम्स की, तो वॉल्यूम्स हमारे को काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन होते हुए हमारे को देखने को मिले हैं। और वहीं भी अभी ये जो जिस प्राइस पे ये ट्रेड करता नज़र आ रहा वहाँ पे वॉल्यूम ऑलमोस्ट मिस होते हुए हमारे को देखने को मिल रहे हैं। मीन्स इसकी स्ट्रेटेजी साफ़ है। अगर आप देखो सिंपल ईएमए के हिसाब से तो बेस्ट वैल्यू वैल्यू बाय है सात रुपये पचास पैसे के आसपास और वहीं पे ट्रेड कर रहा है। मतलब आपको कहीं ना कहीं यहाँ एंट्री ले लेनी चाहिए अगर आप शॉर्ट टर्म में ले सकते हो, और आप टारगेट लगभग दस रुपये के आसपास करते कर सकते हो अगर ये आठ रुपये साठ पैसे के ऊपर एक दिन अपनी क्लोजिंग दे सकता है तो यहाँ तक हमारे को ट्रैवल करता हुआ हमारे को देखने को मिल सकता है। वहीं वनडे के चार्ट में अगर पाइवट देखें तो पाइवट दिखा रहा है नौ रुपये सत्तर पैसे ये ईजिली जा सकता है। वहाँ पर इसको रिजेक्शन हमारे को पिछली बारी काफ़ी टाइम देखने को मिले थे। इसने सर्टेन लेवल्स पे एक दिन इसके ऊपर क्लोजिंग भी दी थी, फिर मार्केट ने इसको करेक्ट किया और करेक्ट करके सात रुपये बीस पैसे के आसपास ले आया, जहां फिर इसकी ए जी आर ड्यूज़ की सुप्रीम कोर्ट के साथ न्यूज़ आने वाली थी, तो वहाँ से फिर इसमें हमारे को बाउंस बैक देखने को मिला। तो वही सिचुएशन अब क्रिएट होते हमारे को देखने को मिल रही है। तो पैटर्न कुछ इस तरह का है, लगभग आठ रुपये साठ पैसे अगर ये तोड़ देता है और इसके ऊपर एक क्लोजिंग आ जाती है इसकी, तो हम इसको शॉर्ट टर्म में ऑलमोस्ट नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। और यहाँ अगर ये रिजल्ट से पहले इसने क्लोजिंग दे दी तो ऑलमोस्ट हम इसको ग्यारह रुपये तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। मतलब ये नौ रुपये सत्तर पैसे और दस रुपये इसमें क्रूशल रहने वाला है, क्योंकि दस रुपये एक राउंड फिगर है जहाँ ये बहुत बारी अप डाउन पहले भी देख चुका है। वहीं वनडे के चार्ट में अगर हम आरएसआई की बात करें तो आरएसआई लगभग 46 के आसपास है, जो वीक है, लेस देन 50 है, और मैकडी भी कहीं ना कहीं बुलिश क्रॉसओवर की धीरे धीरे क्या तैयारी करते हुए हमारे को देखने को मिल रहा है। तो रिजल्ट्स आने वाले हैं नेक्स्ट वीक सिक्स ऑफ अगस्त, तैयार रहिए, मोमेंटम रहेगा इसमें। A R P U detail most important रहेगी, ऑलमोस्ट 135 के पास आनी चाहिए और वहीं सब्सक्राइबर बेस इसके घटना नहीं चाहिए। यही दो कंडीशंस है। अगर ये इतने नहीं घटे, अगर तो गलती से सब्सक्राइबर बेस बढ़ गया तब तो ये हवा भी बन सकता है, इसमें रॉकेट हमारे को देखने को भी मिल सकता है। और मेन रहेगा A R P U details, तो आपको इन दोनों पे नज़र रखनी है। और इस बारे में आप डेफिनेटली इसके रिजल्ट से आने से पहले पहले डिफरेंट ब्रोकरेजेस वालों की रिसर्च भी सर्च करके देख सकते हो कि इस बारी के इसके ए आर पी यूज़ कितने रहने वाले, उसके अकॉर्डिंगली भी आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हो।
तो दोस्तों वीडियो लगाओ informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए यार वीडियो को, मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में अपनी क्वारी रखिए, डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.